हारत माता की जैड़ हारत माता की जैड़ साथ्यों आपका ये होसला आपका शारिय और माभारती के मान सम्मान की रक्षा के लिए आपका समर्पन और तुलनिय है आपकी जिवर्ता भी दुनिया में किसी से भी कम नहीं है जिन कठीन परिस्थितियों में जिस उंचाई पर आप माँ भारती की ढाल बन करके उसकी रक्षा करते हैं उसकी सेवा करते हैं उसका मुखाबला पूरे विश्व में कोई नहीं कर सकता है आपका साहस उस उंचाई से भी उंचा है जहां आप तैनाथ है आपका निश्चा है उस गार्टी से भी सक्त है जिसको रोज आप उपने कदों से नापते हैं आपकी भुजाएं उन चट्टानों जैसी मजबूत है जो आपके इर्दगिर्द खड़ी है आपकी इच्छाशक्ति आस पास के परवतों जितनी अटल है आज आपके बीच आखर मैं इसे महसूस कर रहा साथशाथ अपनी आँखों से इसे देख रहा साथियों जब देश की रख्षा आपके हाथों में है आपके मजबूत इरादों में है तो एक अटूत विश्वास है जर मुझे नहीं पूरे देश को अटूत विश्वास है और देश निश्चिंद भी है आप जब सरहग पर टटे है तो यही बात विश्वासी को देश के लिए दिन रात काम करने के लिए प्रेवित करती है आत्म दिर भर भारत का संकल आप लोगों के कारण आपके त्याग बलिदान पुरसाद के कारण और मजबुद होता है और अभी जो आपने और आपके साथियों ने बीरता दिखाई है उसने पूरी दुनिया में ये संदेश दिया है कि भारत की ताकत क्या है और मैं मेरे सामने महिला फोजियों को भी देख रहा हूं युद्ध के मैदान में सीमा पर ये दर्च अपने आपको प्रेणा देता है साथियों राष्ट कवी रामधारी सी दिनकर्जी ने लिखा था जिनके सिहनाद से सहमी धर्ती रही अभी धर्ती रही अभी तक डोल कलम आज उनकी जय बोल तो मैं आज अपनी वाणी से आपकी जय बोलता हूँ आपका अभिननन करता हूँ में गलवान घाटी में शहीद हुए अपने वीर जवानों को भी पुनह स्रद्धाजली अर्पित करता हूँ इनमें पूरत से पस्चिन से उत्तर से दक्षिन से देश के हर कोने के बीर अपना शौर्य दिखाते थे उनके प्राकरम उनके सिहनात से धर्ती अब भी उनका जयकारा कर रही है आज हर देश्वाजी का सीर आपके सामने अपने देश के भी सेनिकों के सामने आदर पुर्वक नतमस्तक हो करके नमन खरता है आज हर भारतिय की छाती आपकी वीरता और प्राकरम से फुली हुई है साथियों सिंदू के आशिरवाद से ये धर्ती पुन्य हुई है बीर सपुतों के शावरी और प्राकरम की गाताओं को ये धर्ती अपने आप में समेटे हुई है लेख लगदाव से लेकर करगीर और सियाचिन तक रेजांगला की परफिली जोटियां से लेकर गलवान गाटी के थंडे पानी की धारा तक हर जोटी हर पहाड हर जर्रा जर्रा हर कंग्याड पत्थर भारतिय साइनिकों के पराकरम की गवाही देते हैं कि फोटिन कोर की जावाजी के किस्से तो हर तरफ है दुनिया ने आपका अदम में साहत देखा है जाना है आपकी शौर्य गाथाएं गर्ण गर्में गुंज रही हैं और भारत माता के दुश्मनों ने आपकी फायर आपकी फायर वोई देखी हैं और आपकी फ्यूरी भी साथियों लद्दा का तो यह पूरा हिस्सा यह भारत का मस्तक है एक सो तीस करोर भारतियों के मान सम्मान का प्रतीक है यह भूमी भारत के लिए सर्वस्व त्याग करने के लिए हमेशां तैयार रहने वाले राश्ट भक्तों की धर्ती है इस धर्ती ने कुशत बगुला रिंग पहुच्छे जैसे महान राश्ट भक्त देश को दिये हैं यह रिंग पहुच्छे के ही उनी के पहरंट जिनोंने दुश्बन के नापाग इरादों में स्थानिया लोगों को लामबंद किया रिंग पहुच्छे के गुवाई में यहां अलगाव पदा करने की हर सागीश को लद्दा के राश्ट भक्त जन्ता ने नाकाम किया यह विनी के प्रेरख प्रयासों का परणाम था कि देश को भारतिय सेना को लद्दाख स्काउट नाम से इन्फंट्री रेजिमेंट बनाने का प्रेरणा मिली आज लद्दा के लोग हर स्थर पर चाहे वो सेना हो या सामान्य नागरिक के कर्तप्र हो राश को ससक्त करने के लिए अदभूत योगदान दे रहे साथियों हमारी यहां तहां जाता है खडगेन आक्रम्य बंजीत है खडगेन आक्रम्य बंजीत है वीर भोक्या वसुंदरा यानी वीर अपने सस्त्र की ताकत से ही धर्ती की मात्र भूमी की रक्षा करते हैं यह धर्ती वीर भोक्या है वीरों के लिए है इसकी रक्षा सुरक्षा को हमारा समर्थ और सामर्थ हमारा संकल्प हिमाले जितना ही ऊंचा है यह सामर्थ और यह संकल्प में इस समय आपकी आँखों में मैं देख सकता हूँ आपके चहरों पर यह साब साब नजर आता है आप उसी धर्ती के वीर है जिसने हजारों वर्सों से अनेतों आकरांताओं के हमलों को अत्याचारों का मुह तोड़ जवाब दिया है हम और यह हमारी पहचान है हम वो लोग है जो बांसुरी धारी कृष्ण की पूजा करते हैं तो हम वही लोग हैं जो सुदर्सन चक्रधारी कृष्ण को व्यादर्शमान करके चलते हैं इसी प्रेंडा से हर आकर्मन के बाद भारत और ससक्तव करूब रहा है साथियों रास्त की दुनिया की मानवता की प्रगति के लिए शांती और मित्रता हर कोई स्विकार करता है हर कोई मानता है बहुत जरूरी है लेकिन हम ये भी जानते हैं कि शांती निर्वल कभी नहीं ला सकता कमजोर शांती की पहल नहीं कर सकता वीर्ता ही शांती की पूर्वशर्ट होती है भारत आज जल, थल, नग और अंत्रीक्स तक अगर अपनी ताकत बढ़ा रहा है तो उसके बीछे का लक्ष्य मानव कल्यान ही है भारत आज आदुनिक अस्त्र सस्त्र का निर्मार कर रहा है दुनिया के आदुनिक से आदुनिक तक्नीक भारत की सेना के लिए ला रहे है तो उसके पीछे की भावना भी यही है भारत अगर आदुनिक इंफास्त्र का निर्मार तेजी से कर रहा है तो उसके पीछे का संदेज भी यही है विश्व युद्व को अगर हम याद करें विश्व उद्व हो या पिर शांती की बाद जब भी ज़रुत पड़ी है विश्व ने हमारे भीनों का प्राक्रम भी देखा है और विश्व सांती के उनके प्रयासों को मैसूस भी किया है हमने हमेशा बानों तक इंसानियत की हिमेनिती की रक्षा और सुरक्षा के लिए काम किया है जीवन खपाया है आप सभी भारत के इसी लक्ष को भारत की इसी प्रंपरा को भारत की इस मही महान संस्कृति को साबिट करने वाले अगवा लीडर हो साथियों महान संत तिर्वलुवर्जी ने सैंक्लो वर्ष कुर्व कहा था मारा मानं मांड़ बडी चेलव तेकुं येना नानगे ये मम पड़ाई कहा यानि शौर्य सम्मान मर्यादा पुर्ण व्यहवार की परंपरा और विश्वसनियता ये चार गूं किसी भी देश की सेना का प्रतिम्ब होते हैं बारत की सेना ये हमेशा से इसी मार्ग पर चली है साथियों विस्तारबाद का यूग समय अत्त हो चुका है ये यूग विकासवाद का है तेजी से पदलते हुए समय में विकासवाद ही प्रासंगिक है विकासवाद के लिए ही आउसर है और विकासवाद ही बविश्य का आधार भी दे रहे है बीती शतारदियों ने बीती शतारदियों में विस्तारबाद ने ही मानवता का सबसे ज़्यादा हित किया मानवता को विनास करने का प्यास किया विस्तारबाद की जीत जब किसी पर सवार हुई है उसने हमेशा विश्व शांती के सामने खत्रा पैदा किया और साथ्यों ये न भुले इत्यास गवाँ है कि ऐसी ताकते मिट गई है या मुड़ने के लिए मजबूर हो गई है विश्व का हमेशा यही अनुभाव रहा है और इसी अनुभाव के आधार पर अब इस बार फिर से पूरे विश्व ने विस्तारबाद के खिलाब मन बना लिया है आज विश्व विकास वाद को समर्क्वित है और विकास की खुली स्परधादा स्वागत कर रहा है साथियों जब जब मैं रास्त रक्षा से जुड़े किसी निल्डे के बारे में सोचता हूँ तो मैं सबसे पहले दो माताओं का समर्ण करता हूँ जब भी मैं राष्ट रक्षा के विशे में सोचता हूँ तो मैं सबसे पहले दो माताओं का स्मरण करता हूँ पहली हम सभी की भारत माता जब मैं दो माताओं का स्मरण करता हूँ पहली हम सभी की भारत माता और दूसरी बेवीर माताएं जिनोंने आप जैसे प्रवाग पराक्रमी योजदाओं को जन्म दिया है मैं उन दो माताओं का स्मरण करता हूँ मेरे नेरे की कसोटी यही है इसी कसोटी पर चलते हुए आपके सम्मान आपके परिवार के सम्मान और भारत माता की सुरक्षा को देश सर्वोच प्रात्विक्ता देता है सेनाओं के लिए आधुनिक अतियार हो या आपके लिए जरूरी साजो सामान इन सभी पर हम बहुत ज्यान देते रहे हैं अब देश में बार्डर इंफ्रस्रेक्टर पर खर्च करीब करीब तीन गुनाद कर दिया गया जाए इससे बॉडर एरिया बॉडर एरिया डेवलप्मेंट और सीमार सड़के पूल बनाने का काम भी बहुत तेजी से हुआ है इसका एक बहुत बड़ा लाग ये भी हुआ है कि अब आग कि तक सामान भी कम समय में पहुँचता है साथियों सेनाओं में बहतर समन्वे के लिए लब्मे समय से जिसकी आशा थी वो चीफ आप डिफेंस स्टाप के पत का गठन करने की बात हो या फिर नेशनल वार मेमोरियल का निर्वान वन रैंक वन पेंशन का फैसला हो या फिर आपके परिवार की देखरे से लेकर सिख्षा तक की सही व्यवस्ता के लिए लगातार काम देश आज हर स्तर पर अपनी सेनाओं और सैनिकों को मजबूत कर रहा है साथियों भगवान गवतम बुन्त ने कहा है साहस का सम्मंद प्रतिबद्धता से है कन्विक्षन से है साहस करणा है साहस कमपेशन है साहस वो है जो हमें मिर्भीक और अडिक होकर सत्त के में पक्षमें खड़े होना सिखाए साहस वो है जो हमें सही को सही कहने और करने की उर्जा देता है साथियों देश के वीर सपुतों ने गलवान गाटी में जो अदम्य साहस दिखाया वो पराक्रम की पराकाश्टा है देश को आप पर गर्व है आप पर नाज है आपके साथ ही हमारे आइटी बीपी के जमान हो बीएसेट के साथी हो हमारे बियारों और दूसरे संग्टरों के जमान हो मुश्किन हालात में काम कर रहे हैं इंजीनियर हो स्रमीख हो आप सभी अदभूत काम कर रहे हैं हर कोई कंदे से कंधा मिलाकर माभारती की रक्षा के लिए माभारती की सेवा में समर्पित है आज आप सभी की महनत से देश अनेत आपदाओं से एक सांथ और पूरी दड़ता से लड़ रहा है आप सभी से प्रेणा लेते हुए हम मिलकर हर पर हर चुनोती पर मुश्किल से मुश्किल चुनोती पर विजय प्राप्त करते रहे हैं जिस भारत के सामने और हम समने जिस भारत के सपने को लेकर और विशेश रुप से आप सब सरहत पर देश की रक्षा कर रहे हैं हम उस सपने का भारत बनाने के लिए आपके सपनों का भारत बनाने के लिए 130 करोर देशवासी भी पीछे नहीं रहेंगे कि मैं आज आपको विजवात दिलाने आया हूँ हम एक ससत और आत्मंदिर भर भारत बनाएंगे बना करके ही रहेंगे और आप से प्रेणा जब मिलती है तो आत्मंदिर भर भारत का संकल्ब भी और ताकत पर हो जाता है मैं फिर एक बार आप सभी का रवे से